आज के इस चैप्टर में हम एरे के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो एरे के बारे में आपने जो सी वगैरह बाकी जगह जो पढ़ा है जावा वगैरह में, वही डिट्टो एरे यहाँ पे भी है। लेकिन यहाँ पे एक एरे बढ़ गया है जिसको बोला जाता है Associative array. और मैं आप लोगों को यही Associative array के बारे में बताने वाला हूँ, बाकी कोई एरे फेरे मैं नहीं बता रहा अभी। PHP ओपन क्लोज मैंने यहाँ किया और यहाँ पे dollar A R R A Y R A Y array नाम का वेरिएबल बनाया, A R R A Y array मैंने लिख दिया, यहाँ पे सेमी कोलन डाला। तो जैसे ऐसे लिखा, फिर ऐसे, फिर ऐसे, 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 ये हमारा नॉर्मल एरे बन गया जो सी में आप देखते हो, समझ रहे हो बात, जो सी में आप देखते हो ये नॉर्मल एरे बन गया। या यही डबल कोट में मैंने कर दिया तो ये स्ट्रिंग का एरे बन गया, ये स्ट्रिंग का एरे बन गया। और टू डायमेंशनल बनाना है तो ये आर आर ए वाई यहाँ पे हमने किया और कॉपी मारा मैंने, इसको डिलीट मारा, ऐसे ऐसे किया, ऐसे नीचे ऐसे। अब मैंने कॉमा से सेपरेट किया, कॉमा, तो यही मल्टी डायमेंशन या टू डायमेंशन एरे जो आप कहते हैं वो इस तरह से बनता है। मैं ज़रा भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ इसको सिखाने में आपको, तो मैं जो सिखाना चाह रहा हूँ वो है Associative array. Associative array जो है कैसे बनेगा, तो ये देखो इधर मैं यहाँ पे नेम लिख, जैसे मैं एरे का नाम देता हूँ स्टूडेंट, स्टूडेंट, ताकि आपको फील हो रियल डेटा के साथ आप काम कर रहे हो। मैं डबल कोट में मैंने यहाँ पे नाम दिया नेम और फिर यहाँ पे नाम दे देता हूँ मैं A C M A N T, फिर कॉमा से सेपरेट करूँगा। ये एक डेटा हो गया स्टूडेंट के बारे में। फिर दूसरा डेटा मैं क्या दे दूंगा, क्लास, मैं किस क्लास में पढ़ रहा हूँ, तो मैं बीसीए कर रहा हूँ, बीसीए हो गया, फिर कॉमा, फिर M O B I L E mobile number, M O B I L E, M को छोटा कर देते हैं, देखने में अच्छा लगेगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर मैंने कर दिया और मोबाइल नंबर को भी मैं डबल कोट में लिख रहा हूँ, तो ये मैंने मोबाइल नंबर लिख दिया। अब इस ये एक स्टूडेंट का जानकारी बन के रेडी हो गया। इसको प्रिंट करना है तो कैसे प्रिंट होगा, सिंपल सा बात है, एको से प्रिंट किया जाता है। पहले मैं नॉर्मल प्रिंट करता हूँ, तो पी आर आई एन टी। यदि आपको एरे प्रिंट करना हो तो आपको प्रिंटर फंक्शन यूज करना पड़ेगा और एरे आप प्रिंट कर दोगे। तो मैं पूरा एरे प्रिंट कर रहा हूँ एक बार में, तो मैं यहाँ पे आऊँगा और रिलोड मार दूंगा। अब मैंने यह सब कुछ सर्वर वगैरह सब कुछ चालू कर रखा था, इसलिए मैंने नहीं किया आपके सामने, तो आपका एरे वगैरह डायरेक्टली किसे चल गया इसका। तो एरे, एरे के अंदर ये डेटा आपको दिख रहा है। तो एरे में मैं नेम लिखूंगा तो नेम प्रिंट होगा, यदि क्लास लिखूंगा तो ये प्रिंट होगा, यदि मोबाइल लिखूंगा तो ये प्रिंट होगा। आप कहोगे करके दिखाओ, दिखा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको मैं हटा रहा हूँ ऐसे, ई सी एच ओ। स्टूडेंट का आपको क्या चाहिए, नेम चाहिए, तो यहाँ डबल कोट में लिख दो नेम, नेम प्रिंट हो गया। नेम के बाद यदि आपको क्लास चाहिए तो क्लास प्रिंट कर दो, ये देख लो बी सी ये क्लास प्रिंट हो गया। तो मैं कंटिन्यूअसली प्रिंट करता हूँ नेम, नेम के बाद मैं कॉन्केटिनेट करके प्रिंट करता हूँ। तो दो स्ट्रिंग को जोड़ूंगा मैं, तो स्ट्रिंग को जोड़ना है तो यहाँ पे डॉट लगेगा ऐसे, नेम फिर डॉट लगा के यहाँ पे कॉपी पेस्ट में करता हूँ इसी को, यहाँ पे लिख दूंगा क्लास, फिर यहाँ पे डॉट लगाया, फिर कॉन्केटिनेट, फिर डॉट, फिर यहाँ पे कर देंगे M O B I L E mobile number. ये हो गया। अब मैं प्रिंट करता हूँ, आप लोग देखिएगा, देखो नेम में स्टूडेंट नेम आ गया, क्लास आ गया, मोबाइल नंबर आ गया। यदि आप चाहो तो इसके पहले आप टेबल के फॉर्म वगैरह में आप जो है इसको प्रिंट कर सकते हो। टेबल के फॉर्मेट में कैसे प्रिंट होगा करके दिखा दूं, करके दिखा देता हूं। जैसे यहाँ नहीं, मैं यहाँ पे टेबल बनाता हूँ, टी ए बी टेबल, ये हो गया। अब हमें क्या करना है, टी आर लिखना है, T R slash T R बंद कर दिया। अब इसके अंदर मैं क्या लिखूंगा, हेडिंग डालूंगा, तो यहाँ पे टी डी लिखूंगा मैं, टी डी, यहाँ पे कर दूंगा नेम, और इसी को मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ दो तीन बार। नेम के बाद यहाँ पे कर देता हूँ M O B I L E mobile, और यहाँ पे कर देता हूँ मैं क्लास सेल स्पेसिंग टू कर देता हूँ मैं, और इसी को मैं कॉपी करूँगा और नीचे आके पेस्ट कर दे रहा हूँ। कॉपी पेस्ट कर दिया मैंने। अब पूरा टेबल यहाँ से मैं कॉपी कर रहा हूँ, देखो पूरा टेबल कॉपी कर दिया, और मैं यहाँ पे आता हूँ, पेस्ट करता हूँ।
अब ध्यान से देखना मैं कैसे काम करूंगा। मैं कॉपी पेस्ट का ही काम यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा कर रहा हूँ, तो आप समझने की कोशिश करना जो है, ताकि मेरा समय कम थोड़ा लगे। तो अब आप देखो PHP यहाँ पे क्लोज हुआ, यहाँ पे ओपन हो गया। अब मुझे डेटा मेरा यहाँ पे प्रिपेयर है, यहाँ पे डेटा मेरा रेडी है। अब मैं क्या करूँगा, इन डेटा को इन टेबल में प्रिंट करना है। कैसे, देखो अब नेम को यहाँ पे प्रिंट करना है, मैं यहाँ पे ओपन किया PHP टैग और यहाँ पे क्लोज कर दिया। देखो, देख रहे हो आप कैसे मैं कर रहा हूँ। ऐसे ही आपको भी PHP का ओपन क्लोज कर देना है टैग। ये देखो ओपन क्लोज किया मैं PHP का टैग। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से कॉपी किया इसको, अब कॉपी किया मैं, यहाँ पे पेस्ट किया, स्पेस दिया, सेमी कॉलन दे दिया, इतना काम किया मैं। अब इसको मैं कॉपी पेस्ट करूँगा, मैं यहाँ पे पेस्ट कर दिया, फिर यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। पहले में नेम प्रिंट था तो यहाँ पे मैंने नेम प्रिंट किया, दूसरे में क्लास प्रिंट है तो यहाँ पे मैं क्लास प्रिंट कर दिया। ए वाला क्लास, ए वाला की है। और फिर मैं यहाँ पे क्या करूँगा, M O B I L E mobile print कर रहा हूँ। तो इस लाइन को मैं डिलीट मारता हूँ, सेव कर दिया मैं। अब ये वाला लाइन जो है चलेगा हमारा। देखिए रन करता हूँ मैं प्रोग्राम, ये देखो नेम क्लास मोबाइल के साथ प्रिंट हो गया। बॉर्डर भी मैं यहाँ पे करता हूँ तो बॉर्डर दिखेगा, बॉर्डर वन, देखो बॉर्डर में आ गया पूरा ये टेबल। तो इस तरह से टेबल में आप डेटा प्रिंट करोगे। मैं क्या करता हूँ, इस पूरे टेबल को यहाँ से कट करके सेव करता हूँ और अबाउट वाला जो फाइल है यहाँ पे लाके मैं पेस्ट कर रहा हूँ। अभी थोड़ी देर के लिए मैं पेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे थोड़ी देर के लिए मैं स्टोर करके रख लिया इन डेटा को। अब आप foreach loop चला के भी डेटा प्रिंट कर सकते हो। कैसे, देखो foreach, foreach में यहाँ पे वेरिएबल आता है। हमारे पास वेरिएबल का क्या नाम है, स्टूडेंट। यहाँ पे की प्रिंट होता है, की में कौन सा प्रिंट हो जाएगा, ये नेम प्रिंट हो जाएगा, फिर क्लास प्रिंट होगा, फिर मोबाइल प्रिंट हो जाएगा। प्रिंट करके दिखा दूं, देखना आप। एको यहाँ पे डॉलर वैल्यू, सॉरी की मैं करूँगा, रन किया, ये देखो अब ये ऐसे है, बी आर करना पड़ेगा, मैं डॉट लगाता हूँ और बी आर कर देता हूँ ऐसे। ये देखो नेम क्लास मोबाइल नंबर आ गया यहाँ पे। अब आपको यदि वैल्यू प्रिंट करना है तो क्या करोगे, यहाँ पे की के जगह पे वैल्यू रख दो तो ये आ गया। यदि आप वैल्यू प्रिंट हो गया, यदि आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं कि डॉलर डॉट डॉट दो ठो डॉट, फिर यहाँ पे डबल कोट, यहाँ पे बराबर का साइन, इस तरह से आप लिख सकते हैं। की से की प्रिंट हो जाएगा, मतलब नेम तो नेम प्रिंट होगा, वैल्यू से नेम आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे नेम प्रिंट होगा। यहाँ पे कौन सा नेम प्रिंट होगा, ए वाला यहाँ पे प्रिंट होगा और ए वाला यहाँ पे प्रिंट होगा। मैं रन कर रहा हूँ प्रोग्राम, आप देखिएगा, देखो आ गया इस तरह से। उम्मीद है इतना तक तो आपको समझ में आ ही गया होगा। मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे समय थोड़ा कम लगाना है रिकॉर्डिंग टाइम में। अब कुछ रियल डेटा के साथ मैं काम करके दिखाता हूँ, मतलब मल्टी डायमेंशन। ये यहाँ पे तो एक स्टूडेंट का इंफॉर्मेशन है, हमें मल्टीपल मल्टीपल स्टूडेंट का इंफॉर्मेशन होगा तो कैसे प्रिंट होगा। तो उसके लिए मैंने क्या किया है, <laughs> डेटा पहले से प्रिपेयर करके रखा है। ये डेटा जस्ट मैं यहाँ से कॉपी मारूंगा। अब ये लो, गलती हो गया, A R R A Y array मैंने लिखा सेमी कॉलम ऐसे, ये देखो। अब यहाँ पे मल्टीपल स्टूडेंट्स आ चुके हैं, तो मैं इसको स्टूडेंट की जगह पे स्टूडेंट्स कर दूंगा। यहाँ पे कॉमा नहीं रहेगा, बाकी सबके लास्ट में कॉमा रहेगा। अब इसमें किसी का यदि नाम छूट गया हो तो अब आप जानते हो कि कई लोगों का नाम याद रखना संभव नहीं है, तो जो याद तुरंत आया लिखा, मैंने ज़्यादा सोच विचार करके नाम नहीं लिखा है, तो छूट गया हो तो मन में गाली वाली ना देना, देख लो। अब देखो मैं पूरा डिलीट मारता हूँ इसको, मैं की को हटा रहा हूँ, सिर्फ वैल्यू प्रिंट करूंगा यहाँ पे। अब वैल्यू प्रिंट करूंगा तो क्या होगा, मैं एको से पहले वैल्यू प्रिंट करके दिखाता हूँ, तब आपको समझ में आएगा चीज़ें। अब एरर आएगा एक तो, एरर क्या आएगा, नोटिस आएगा, हेलो। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, अनडिफाइंड पता नहीं फलाना ढिमाका बोल रहा है, अनवैलिड आर्ग्यूमेंट फॉर ईच, ये लो जी। अब अब फिर से मैं फॉर ईच इको करता हूँ और फिर इस वैल्यू को प्रिंट करता हूँ।
ये देखो वही बात सेम चीजें कर रहा है। ओ यहाँ पे स्टूडेंट्स होनी चाहिए और मैं इसको हटा रहा हूँ, इसीलिए वो इनवैलिड वाला दे रहा था एज ए, तो वैल्यू मैंने प्रिंट कर दिया। अब ये कह रहा है नोटिस कन्वर्जन स्ट्रिंग, इसे कहने का ये मतलब है ना, यहाँ पे वैल्यू जो प्रिंट आप कर रहे हैं वो एरे है, यहाँ पे जो प्रिंट हो रहा है वो एरे है, वो स्ट्रिंग नहीं है। और एको क्या करता है, स्ट्रिंग को या नंबर को प्रिंट करता है। तो हमें एरे को प्रिंट करने के लिए प्रिंट आर मेथड का इस्तेमाल करना पड़ेगा, प्रिंट अंडर स्कोर आर। और अब मैंने यहाँ पे ये कर दिया। अब प्रिंट मैं कर रहा हूँ तो आप देखना, हम्म, मज़ा नहीं आ रहा है। इस ये दिखे, हमें इस तरह से प्रिंट करना पड़ेगा, ये दिखे। तो मैं पहले प्री टैग से एको, एको करता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ E C H echo echo pre tag. अब एच टी एम एल में आपने प्री टैग पढ़ा होगा, अब मत पूछ लेना कि प्री टैग का होता है। ये लो, अब प्री टैग के अंदर मैं प्रिंट कर रहा हूँ, ये देख लो। पहला एरे, पहला जब वैल्यू प्रिंट हुआ तो ये आया, ये देखो विंडो राइट दबाया मैं, ये देखो ये पहला बार लूप चला तो इस वैल्यू के अंदर क्या था, ये वाला पूरा डेटा था, वो प्रिंट हो गया। दूसरा बार वैल्यू प्रिंट किया हमने तो ये वाला डेटा था तो प्रिंट हो गया। तो वही चीज़ें ये लाइन से प्रिंट कर रहा है, पहला एरे, दूसरा एरे, तीसरा एरे। मान लो कि मुझे सिर्फ नेम प्रिंट करना है, तो नेम कैसे मैं प्रिंट करूँगा, वैल्यू के बाद यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे लिख दूंगा डबल कोट या सिंगल कोट में नेम। आप देखिएगा अब क्या होगा, सभी लोगों का नाम प्रिंट हो गया। अब मुझे लाइन ब्रेक करना पड़ेगा, इसको मैं हटाता हूँ, ई सी एच एको कर दिया मैं। अब जो है लाइन ब्रेक करना पड़ेगा हमको, बी आर टैग लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, डॉट डबल कोट में बी आर. देखो तो आ गया पूरी लाइन से प्रिंट हो गया। तो हम इसी तरह से प्रिंट कर लेंगे। अब यदि टेबल में प्रिंट करना है तो हम कैसे करेंगे इसको प्रिंट, बहुत आसान है। देखो कैसे प्रिंट होगा, मैं बता रहा हूँ आपको। ये देख रहे हो टेबल, मैं जस्ट इसी टेबल को यहाँ से कट करता हूँ। मैं इसी दिन के लिए कॉपी किया था इसको यहाँ पे। तो इसको मिनिमाइज करो, इसको फुल करो, इसको अभी मिनिमाइज रखो। मैं क्या करूँगा, लास्ट में आके टेबल को यहाँ पे पेस्ट करा और ये प्री श्री जो है इसको हटाता हूँ मैं, मुझे ज़रूरत नहीं है अब इन प्री का।
अब देखो हमें क्या करना है, आप ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये वाला पोर्शन तो स्टैटिक रहेगा, ये वाला जो पोर्शन है ये तो स्टैटिक ऐसे ही रहेगा। हमें डायनामिकली लूप किसके लिए चलाना है, इसके लिए। मतलब एक स्टूडेंट का डेटा प्रिंट करना हो तो हमें ये चलाना पड़ेगा। समझ रहे हो बात आप? कैसे? हम लूप के अंदर इस वाले सेक्शन को डालेंगे, इस वाले सेक्शन को करके दिखाऊं, दिखाता हूं। तो PHP ओपन क्लोज किया मैं, फिर ऐसे मैं इसको भी कॉपी कर सकता था, लेकिन मैं इसको कॉपी अभी नहीं करूंगा, शायद हो सकता है नया नया है, कंफ्यूजन हो आपको। तो फॉर ईच चलाया मैं, वेरिएबल के जगह पे मैं स्टूडेंट्स लिखूंगा। इसकी की ज़रूरत मेरे को नहीं है अभी, होगी तब देखेंगे। ये लो, ये बात समझ में आ गया। अब मैं क्या करूंगा, हट यहाँ से, ये ब्रैकेट डिलीट किया, इसको यहाँ पे क्लोज है, क्लोज रहने दीजिए। ये चल रहा है, मुझे यहीं पे मैं बंद करता हूँ इसको, और इसको हटाता हूँ मैं यहाँ से, यहाँ पे आया। अब यहाँ पे ओपन किया मैं, ब्रैकेट ओपन ऐसे। क्या मैं कहना क्या चाह रहा हूँ वो देखो आप, PHP ओपन हुआ, लूप हमने चलाया, लेकिन इस लूप का ब्रैकेट बंद भी तो करना पड़ेगा। तो मैं कहाँ बंद कर रहा हूँ, इन HTML पूरा कंटेंट के बाद यहाँ पे, मतलब ये लूप यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ बंद हो रहा है। लूप के अंदर कितना चीजें आ रहे हैं, ये सारे चीजें लूप के अंदर आ रहा है। मतलब ये फॉर ईच लूप जितना बार चलेगा उतना बार ये भी रिपीट होगा। बात समझ रहे हो, यही होने वाला है। PHP को इन कोड से मतलब है नहीं है, बस रिपीट कर देगा। PHP को मतलब है PHP के अंदर लिखा हुआ कोड, मतलब ये PHP, ये PHP सिंटेक्स के अंदर लिखा है, ये PHP इस PHP सिंटेक्स के अंदर लिखा है, तो बस इनसे मतलब है। अब वैल्यू को मैं कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट करूंगा, यहाँ पे पेस्ट करूंगा मैं, पेस्ट कर दिया, हमारा काम रेडी है सब कुछ। अब अब हमें कुछ नहीं करना है, चला दिया जाए प्रोग्राम, चला देते हैं। ये देखो टेबल के अंदर सारा डेटा आ गया। उम्मीद है यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। समझ रहे हो बात आप? मैं सारा ये स्पेस खत्म करता हूँ।
अब रियल टाइम पे कैसे काम होता है मैं समझाने की कोशिश करता हूँ आपको दो मिनट में। अट्ठारह मिनट हो गए हैं, ज़्यादा मैं समय नहीं लूँगा। एच टी डॉक्स के अंदर ही मैं एक फोल्डर बनाता हूँ यहाँ पी एच पी के नाम से। बन गया फोल्डर। इसके अंदर मैं एक राइट क्लिक करता हूँ, न्यू फाइल बनाता हूँ और इस न्यू सेव करूँगा तो ये सेव होगा नहीं, अच्छा हो रहा है सेव। इसको दे दूँगा स्टूडेंट डॉट पी एच पी नाम से, students dot P H P save कर दिया मैं इस नाम से। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये जो भी है इतना कोड, सिर्फ इतना कोड और ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ इतना कट करता हूँ मैं यहाँ से। और मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पी एच पी ओपन करूँगा और यहाँ पे क्लोज करूँगा। यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, यहाँ पे दो दो बार होगा। मैं एक फंक्शन बनाऊंगा। पीएचपी में कैसे फंक्शन बनता है, आपको नॉर्मल लिखना है फंक्शन, फंक्शन का नाम मैं लिख देता हूँ मैं गेट स्टूडेंट, ऐसे करली ब्रेसेस ओपन, सबसे लास्ट में करली ब्रेसेस क्लोज। आपका ये फंक्शन कीवर्ड लगाना है, ये फंक्शन का नाम है। यदि कुछ पैरामीटर है तो यहाँ देंगे, नहीं है तो नहीं देंगे। आप उतना ही करो जितना मैं अभी कह रहा हूँ, ये पैरामीटर वगैरह मत पढ़ो। अब मैं यहाँ पे रिटर्न कर दूंगा। रिटर्न किसको करना है, हमें इस स्टूडेंट को रिटर्न करना है, तो डॉलर स्टूडेंट कर दिया मैं, सेमी कॉलन दे देता हूँ मैं। मैं दिखाना चाहता हूँ वो ये कि आप मान लो कि ये गेट स्टूडेंट फंक्शन को जब हम कॉल करेंगे तो ये सारा डेटा मैंने पीएचपी फाइल में लिखा है, स्टैटिक तरीके से हार्ड कोड करके लिखा है। आप मान के चलो कि ये डेटा जो है डेटाबेस से आ रहा है, ठीक। अब मैं आता हूँ इस फाइल के अंदर। इस फाइल के अंदर मैं क्या करूंगा, जैसे यहाँ पे इंक्लूड कॉल किया है ना मैं, वैसे ही मैं अपने स्टूडेंट फाइल को इंक्लूड करूंगा। कैसे, देखिए इंक्लूड लिखा, इंक्लूड को हमारा इंडेक्स पेज यहाँ है, इंडेक्स के बाद पीएचपी सॉरी इंडेक्स के साथ पीएचपी फोल्डर है, तो मैं लिखूंगा पीएचपी फोल्डर के अंदर स्टूडेंट नाम का फोल्डर है, सॉरी फाइल है, तो मैं स्टूडेंट लिखा डॉट पीएचपी। अब स्टूडेंट डॉट पीएचपी मैंने लिख दिया, तो इस फाइल को मैंने इंक्लूड कर लिया यहाँ पे। अब मैं क्या काम करूंगा, यहाँ पे यहीं पे मैं आऊँगा, डॉलर स्टूडेंट के नाम से मेथड बनाया और गेट स्टूडेंट में कॉल करूंगा मेथड ऐसे। तो गेट स्टूडेंट कहाँ है, गेट स्टूडेंट फंक्शन यहाँ बना हुआ है इस स्टूडेंट फाइल के अंदर। मैं क्या कर रहा हूँ, स्टूडेंट डॉट पी एच पी को इंक्लूड कर रहा हूँ इंडेक्स के अंदर। यहाँ पे मैंने इंक्लूड कर दिया है, आप पूरा कोड देख लो एक बार।
इंक्लूड कर दिया है मैंने यहाँ पे, यहाँ पे इंक्लूड कर दिया तो स्टूडेंट डॉट पी एच पी के अंदर जो भी फंक्शन है वो मैं यहाँ कॉल कर सकता हूँ। तो मैंने कॉल कर दिया, ये फंक्शन एरे रिटर्न किया, वो एरे मैंने यहाँ रखा और उसी एरे को मैंने यहाँ पे प्रिंट किया है। प्रोग्राम हमारा बिल्कुल ठीक चलेगा, देख लो आप। अब ये एक ठो एक्स्ट्रा दिख रहा है फिटिंग, ये कहीं ना कहीं कोई होगा, ये देख लो, ये दिख रहा है, इसकी ज़रूरत नहीं है हमें यहाँ पे। मैं रिफ्रेश करता हूँ तो डेटाबेस से डेटा लाना हो तो इसी तरह से आएगा, बस तरीका डेटाबेस से डेटा एक्सेस करने का यहाँ चेंज होगा। जो मैंने हार्ड कोड किया है यहाँ से डेटाबेस से डेटा आएगा, लेकिन एक बार डेटाबेस से डेटा आपने ले लाया इस फॉर्म में, मतलब एरे के फॉर्म में, तो प्रिंट कैसे होगा, एग्जैक्ट ऐसे प्रिंट होगा। बस ये चीज़ें हैं। एक बार मैं पूरा कोड आपको दिखा दूं। ये कोड है मेरे index dot P H P का और एक कोड है मेरे स्टूडेंट फाइल के अंदर। पी एच पी के अंदर student dot P H P file है और मेरा इंडेक्स फाइल यहाँ है। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में।